तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी क्यों? फकीरों की राँ तुम्हें आया कर तो देखो तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी फकीरों की राँ तुम्हें आया कर तो देखो तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी तुम्हें दिल में फूल जाड़ी पड़ेगी फकीरों की राहों मैं आकर तो देखो फकीरों की राहों मैं आकर तो देखो भटकने का ना तुमको मौका मिलेगा अटकने का ना तुमको मौका मिलेगा सब यू बलेंगे पीछे वालों से गुजारिश क्यूं? दिवानो जरा शीर्डी जा कर देखो यारो सब दूआ करो यारो सब दूआ करो दिल जो चला गया है उसे आबात करो यारो तुम मेरा साथ दो जरा तुझे देखा सांसे मुझे आती अब कम धड़का ने रुक गई निकले ना दम तुझे देखा मादे मुझे आती अब कम धड़का ने रुक गई ने रुक गई ने रेकली ना दम तुझे देखा सांसे मुझे आती अब कम धड़का ने रुक गई ने रेकली ना दम मुझे दीगा सांसे मुझे आती अब कम धड़का ने रुक गई ने रेकली ना दम तरह खोल दो सब्सक्ति उप्सक्राइब करें सामने हो सरकार ने तरह यार तरह तेखला आए टेके ऐसे और ही हो रहाए है आप आद हाद इंजॉइ कर रहे हैं रहे हुझे घड़ो जाएं जिने बाबा के नाम के मस्ति है खड़ो जाएंगे क्योंकि फकीर जब अपनी रम्ज में आता है तो ना जाने किसको क्या दे जाए पहले आप पहले आप में ट्रेंज चुड़ जाती एक सर ऐसे नहीं बाबा की मस्ती के साथ मैं तो कह रहा हूँ अब बस आप लोग निया अपनी खड़े होंगे और अभी बाबा कुछ देने आए तो सबसे पहले आगया जाएंगे कोई बात नि जितने सेवरा सेवदार आज़ें उतने ठीक है कैसे कहना है दिदी आप भी आगया जाए भी आप भी आजाए आजाया देदी आए अजायार देदी आए आजायार देदीआर मस्त बढ़ा तेड़के बीबा मस्त बणा तेड़के बीबा मस्त बणा तेड़के बीबा मस्त बणा तेड़के बीबा मस्त बणा तेड़के बीबा इसको अच्छे वे में लेकर जाएं यह साही के लिए कहने हैं क्योंकि मौपत माशूक से भी होती है, मौपत माँ से भी होती है माश्त बढ़के बीबा